कर दी कि बॉन बार्डिंग स्टुडेंट्स आज हम आपको ट्वल्थ क्लास का जो क्लास हमारा है ट्वल्थ और सब्जेक्ट केमिस्ट्री और लेसन जो हमारा यानि यूनिट चल लही है हमारी हैलो एलकेन एंड हैलो एरीन बच्चो टॉपिक हमारा आज है किलो रोव फार्म च्च च्च लट्री तो बच्चो पिछली क्लास में हमने हैलो एलकेन की जनरल मैथड्स बताएं उसकी प्रेपरेशन के जनरल मैथड्स के बाद हैलो एलकेन की फिजिकल प्रपरटीज बताएं फिर इसके बाद कैमिकल प्रपरटीज बताएं तो बच्चो कैमिकल प्रपरटीज के बाद हमारा जो मेंड टॉपिक है किलो रोव फार्म बच्चो यह एकजाम के लिए बहुत इंपोर्टेंट मॉस्ट मॉट्ड रहे किलोव फार्म क्योंकि अक्षर अधिक्तर जो मुंछा गया है किलो मौणा की टॉपिक है मारा किलो रॉव फार्म बननाएं कि प्योक्शला भी दूए प्योक्शला भी दी लाइ माद अधोड आफ किलोरो फार्म बच्चो किलोरो फार्म जो लेम मेथट है किलोरो फार्म का उसकी दो मेथट्स हैं लेम मेथट्स एक है बिरंजक चूर्ड से और एलकोहल से इन्हें इतायल एलकोहल और बिरंजक चूर्ड और दूसरी है ऐसी टोन पर बिरंजक चूर्ड की रेक्शन से यहनि उसके आसवन से हम किलोरो फार्म पनाएंगे बच्चो जब हम किलोरो फारम प्राप्ट करते हैं तो इथाईल आलकोहल को बरंजक चूड के शाथ आस्वित करते हैं तो हमें किलोरो फारम प्राप्ट होता है और ये प्रोसेज होती है चार इस्टेम में प्राप्ट होती है तो हम लिख सकते हैं जब हम ethyl alcohol ethyl alcohol को bleaching powder bleaching powder bleaching powder को बच्चो बिरेंजक चूड़ भी कहते हैं bleaching powder के साथ आस्वित करते हैं तो हमें किलोरो फार्म पर आप तो होता है ये पिर क्रिया ये क्रिया ये क्रिया चार पदो या श्टेप में पूर होती है बुच्चो ये एक प्रकार से हिंदी डिफिनेशन है किलोरो फार्म के लाइब मतट की तो पहला श्टेप जो हमारा ब्रेंजक चूड है इसे वाटर के साथ रेक्शन करा दें तुम्हारा सी ये ओ आइज का होल्टो आइज पहला सी अल टू तूच्चो ये किलोरीन मुक्त होती है और दूसरे इस्टेप में जो किलोरीन है यदि यो वाटर से रेक्शन कर ले तो टू एसी येल और नवजाद ओक्सियन पिराब दोता है यहाँ किलोरीन जो है किलोरीनेशन करेगा ओक्सियन जो है ओक्सिडेशन करेगा अब अच्चो नेक्स्ट चिटे में हमारा इथायल एलकॉल है CS3, CS2, OH इसकी रेक्शन हम पिलस किलोरीन से करा दें है 3, CL2 तो वहने खाए C, CL3 ने बच्चो, सोरी बच्चो, पहले इसका ओक्सिडेशन होगा जो हमारा पिलस ओक्सियन है नवजाद ओक्सियन जो बनाता इससे पहले एरेक्शन होगी इताल आलकॉल का ओक्सीडेशन होगा, ओक्सीडेशन में हमारा CH3, CHO, पिलस H2O, यह हमारा acetaldehyde, acetaldehyde परापत होता है, बच्छो, acetaldehyde, next step है हमारा acetaldehyde की का क्लोरिनेशन होगा, CH3, CHO, पिलस 3Cl2, फिर हमारा यहापर, C, CL3, CHO, पिलस 3SCl, यह किलोरल पराफ दूगा बच्छो, यह किलोरल बन गया, अब बच्छो, जो हमारा बुझा चूना है, लाइम है, इसकी पर उसकी पिरकिरिया जो की रेक्शन है, वो इससे किलोरल से कराएंगे, यहाँ C, A, O, H को हम इस तरीके से लख लेते हैं, और पिलस में, यहाँ भी पिलस में, C, C, L, 3, C, O, C, C, L, 3, C, O, तो बच्छो, यह रेक्शन में हमारा इतना पार्ट देख रहे हैं है, हम यह क्लोरोफारम बना 2, C, H, C, L, 3, पिलस और बना, H, C, O, O, का होल्ट वाइज, C, A. नगे। इस क्छो है, तो बच्छो, यह हमारी रेक्शन चार स्टेम में पूड़ होती हैं, पहला स्टेम, यह दोनों पहले स्टेम आते हैं, दूसरा स्टेम है, तीसरा स्टेम है, चोथा स्टेम है, लेकिन अमने, बंबरिंग नंबरिंग पहले से देदी यह समझने की जुरू होता है तो बचूँए हमारा लैम मेथट में हमारा के अलकॉल से यह इतायल आलकॉल से किलोरो फारम प्राप दूहा यह स्टेप हमें याद रखने पड़ेंगे स्टेप हैं कभी कभी बीच में से भी इस्टेप आते हैं कि हमारा यह किलोरी नेशन का भी आयता है तो पहली बिदी है यह नमर ले ले लेते हैं जो मारा इतायल अलकॉल से बीचिंग पारडर के साथ जो आस्वित कराया गया है तो हमें किलोरी फर्म प्राप्त हुआ है और बच्चू इसके चार जो स्टेप थे वो चार दो स्टेप के हैं अलग अलग रेक्शन दे दी गई हैं यह हमारा देखो बिरंजक चूड है बिलीचिंग पार्टर जीसे कहते हैं इसकी वाटर से रेक्शन हो रही है तो यह हमार पर इसने किलोरी ने इसे नवब जातं बना दिया यहां से जल्से नवब जात ऑक्सीन का काम है इसे अस्योर्न करना थे और ओक्सिटेशन Curry ऑंचोना डायम से और किलोरिण से रेक्शन होई तो हमारा किलोरोफ फार्म और यह बच्छो कैल्सियम फार्मेट प्राप्ट हुआ तो यह नोट करें ना बच्छो नाक्ष्ट हमारे जो दूसरी है वह स्टेप है हमारे एसी टॉन से हमारा दूसरा कंपाउंड एसी टॉन है एसी टॉन ए बी नमर फ्रॉम एसी टॉन एक की टॉन है तो यहां लेख सकते हैं दूसरी डिफिनिस है जब हम एसी टॉन एसी टॉन की अभिकिरिया बिलीचिंग पाउडर या वी रंजक चूड हिंदी में कहते हैं वी रंजक चूड के साथ वी रंजक चूड के साथ कराते हैं तो हमें किलोरो फार्म पर आप तो होता हैं तो बच्चू यह भी चार इस्चे में पूरोगी पहला इस्चे जो होता हैं किलोरीन से रेक्षण होती है इसे वह पहले रेक्षण थी वह इसमें नहीं किराए गई इससे स्थी स्थी सी यो स्थी हमारा एक की टोन ऐसी टोन है इसकी किलोरीन से रेक्षण गराएं थी इस मॉलकुल रहते हैं तो हमारा CCL3 CO CS3 ट्राइ के लोर है सी टोन पर आप्ट होता है और पिलस थी है सी यल और ट्राइ के लोर दूसरा इस्टेम में दो इस्टेम में समेट देते हैं कि दूसरे इस्टेम में क्या है जो सी ए ओ एच है जो बिरंजक चूड़ से प्राप्त हुआ था वह नेक्स्ट पहले वाली इस्टेम में उसमें रेक्षण करा दिया है है तो मारा है सी एल 3 वे सी ओ सी सी एल 3 के सी एस्टिर इस एक यह गडती इसका पहला है यह बिलीचिंग पॉर्डर जो प्राप्त हुआ हैं बिलीचिंग पॉर्डरं से एंब जहा चूना तो प्राप्त हुआ है तो बच्चो जब बजाचूना सेरेक्शन हो रही है यहां इतना बहाग बच्चो किलोरोफार में है 2CHCl3 पेला से बच्चो CS3 COO का होल्ट वाइज सी है तो यहां बच्चो हमारा एसीटोन से ट्राइकलोरोएसीटोन प्राप्ट हुआ है ट्राइकलोरोएसीटोन की रेक्शन जो करा है हमारे कैलसियम हाट रॉकसाइड से तो हमारा किलोरोफार में प्राप्ट हुआ है किलोरोफार में हम बना रहे हैं लेम मेतलिस का हमारा किलोरोफार में का यह है और हमारा यह कैलसियम एसिटेट है जो मारी एथाइल एल्कॉइल सेरेक्शन थी उसमें यहां पर कैल्सियम फार्मेट पराप्ट हुआ है और यहां पर कैल्सियम एसिटेट तो बच्छों यह दो लैम मैथट थी हमारी किलोरोफार्म बनाने की कि आपने किलोरोफार्म पराप्स किया दो बाद इंपुटर नहीं है इसका स्क्रीन सोट ले लिए कर बच्छों और हमारा अब नाक्स्ट हमारा इसका जो फिगर है वो भी हम आपको बना देते हैं बच्छों यहां पर देखते हैं एक स्टैंड लेते हैं साइड से इसका डाइगरा में यहां बच्छों एक लैंप लेते हैं इस्प्रिट लैंप होगा यह गैस का यूज होता है अब यह इस्प्रिट लैंप है और यहां पर एक स्टैंड ले लेते हैं कसने का यहां पर इस पर एक वच्छों सैंड वात बोलते हैं अलग से पोर्ट होता है सैंड वात उसमें सैंड बढ़ देते हैं यहां बच्छों गोल पेंदी के फिलास्क लेते हैं गोल पेंदी के फिलास्क को इसमें एक को अलग से टूब ले लेते हैं इसमें बीच मच्छों कॉर्क लगा होता है यह यहां से बच्छों इसमें पहले से बिरंजक चूड डाल लिया होता है और बच्छों इसमें बच्छों पहले से इसमें डाल कर रखते हैं यहां से बनायते बच्छों डारेक्टली इसे यह कॉर्क लगा होता है कॉर्क में से अंदर से दसा देते हैं और यह नली मुडूवी ऐसी लगाते हैं कि मेट्रियल पहले से इसमें डाल देते हैं बार लेते हैं कॉर्क लगाने से पहले इसमें बिरंजक चूड और इथाइल अलकॉल का मिसरल होता है और बच्चू हमारी डली इसमें बच्चू एक कंडेंसर लगा होता है कंडेंसर यह कंडेंसर का काम होता है बच्चू गैस जो किलोरो फार्म आती है वह बच्चू गैस फार्म में बास फार्म आती है और बच्चू यहां से वाटर इसमें जाता है और यहां से निकलता रहता है बच्चू यहां पर एक अड़ाप्टर लगा होता है अड़ाप्टर बच्चू इसमें अलग से फिट किया होता है और यहां एक कॉनिकल फ्लास्क एक कॉर्क लगा होता है और यहां पर यह इसमें शिद्रत होता है यहां से बच्चू कॉनिकल फ्लास्क को यहां रख देते हैं इसमें बच्चू ऊपर आएस होता है तो चूँए आपका यहां पर एक स्टैंड रहता है जिस पर कसा होता है जिस्टैंड है बच्चो तोड़ा तिरचा है तो बच्चो यह फिकर यहां पर इसमें फिलास्क को कसने के लिए एक को फिलास्क को तो बच्चो यह इस्टेंड था हमारा यह फिकर बनके तयार हो गए हमारा और यहां पर एक कॉर्क लगा होता है लली में दसाने के लिए तो बच्चों यह उपर यहां पर ठंडा वाटर कॉल्ड वाटर होता है यह वाटर यहां भी वाटर यह कॉल्ड वाटर जाएगा यहां से हीडो के निकलेगा हमारा यह सैंड वाथ है सैंड वाट यह हमारा बच्चों इसमें किलोरो फार्म के साथ जो बनाते हैं हम इथाल एलकॉल फार्मुला लेते हैं सीट फाइच वाट यह ओ प्लास सी ए वो सी एल्टू कि पोड़्ट है मारा वक्चों इस हैंड वात है और यह सेंट बात है इसमें जो वरा है वह मारा C2H5OH और CAOCL2 यह वर्नर है और यह कंडेंसर है यह एडाप्टर है यह रिसीवर है यहां वाटर की लेर है यहां नीचे किलोरो फार्म है इसे बच्छो कौनिकल फिलास्क बोलते हैं यह स्टैंड है तो बच्छो यह हमारा इथायल एलकॉल से और बिलंजर चूड के साथ में रेक्शन कराते हैं तो हमारा किलोरो फार्म पर आप्ट होता है यह आपने आज इसका स्क्रीन सोड ले लेना और आप इस पर बना लेना फियर पर अजीर यह आ हमारा इसका स्क्रीषण करतना लेंडना लेना लेक्शन करते हैं यह एसका स्क्रीषण करते हैं यह उत्व करते हैं बुच्छू ये दो लाइम मैथट बड़ी आपने और दो लाइम मैथट के बाद इसकी एकाद मैथट और बाते हैं कै यद्धि हमें सुद्ध किलोरोफार्म कराप करना हे थिए connect ее प्योह ने प्योह है किलो फार्म ₃ पूरा है थे प्रिभट त believed for प्रिप्रेशन प्रिप्रेशन और प्योर किलोरोफार्म तो किलोरोफार्म प्योर किराप करने के लिए बच्चु हम इसे अथायल अल्कोहल प्योर किलोरोफार्म प्राप करने के लिए किलोरोफार्म जो प्योर प्योर प्राप्त करते हैं तो हम किलोरोफार्म की रियक्शन थो हमारा रियक्शन कराने पर प्योर किलोरोफार्म प्राप्त होगा तो यहां पर प्राप्त होगा सी एज सी एल थ्री पिलस ह सी डबल ओ एन है यह सोडियम फार्म है हमारा यह किलोरो फार्म तो यह थी है हमारी बच्चो बच्चो जन्रल मेथड्स फी इसकी प्यूर किलोरो फार्म प्राप्त करने की और दो पढ़ी इसकी लाई मेथड्स बच्चो अब नाश्ट हमारी टॉपिक है एक रेक्शन हो रहे है एक विदी हो रहे है पहले विदी दूसरी विदी तीसरी विदी हो रहे है कारवन फ्रॉम कारवन टेट्रा किलोराइड बच्चो कारवन टेट्रा किलोराइड का रेडक्शन करते हैं कि की प्रॉइंस्ट होती है प्रॉइंस्ट होती है और पिलस एक हैच सी अलेदर जाएगा यह हमारा किलोरो फार्म है तो पुछो आपने यह किलोरो फार्म पड़ लिया किलोरो फार्म बनने की जनरल मेतड़्स लेंब मेतड़्स दो उसका फिगर यह आप इसे कंप्लीट कर लें मोस्ट इंप्रोटेंट है और आपको एक एसाइनमेंट देते हैं इसी में ही क्योंकि एसाइनमेंट आपको कंप्लीट करके हमें दिखाना है कॉलेज में आके तो हम दे रहे हैं बच्छो इसमें हेलो एलकेन पड़ा आपने उस हेलो एलकेन में उसी केमिकल प्रपर्टीज फिजिकल प्रपर्टीज भी पड़ी तुप एसनमेंट है मरा पहला किलोरो फार्म बनाने की प्रियोग चाला बिदी लिखिये दूसरा है हेलो एलकेन के बनाने की पांच सामान्य बिधिया लिखिये लिखिये यह आपके दो आइसनमेंट है यह करना है आपको और यहाँ पर इसकुल मा के चेक करना है आज प्री धन्नवा